नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका एक नए वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अपने EDP ट्रेनिंग को कैसे कम्प्लीट करेंगे दोस्तों अगर आपको PMEGP के loan को apply करना है या उसको sanction करवाना है आपको pass करवाना है तो आपको EDP training लेना बहुत ही आवस्तक है तो EDP training को दोस्तों कैसे हम लेंगे किस तरीके से लेंगे पूरा detail हम इस वीडियो में जानने वाले हैं दोस्तों EDP का full farm होता है entrepreneurship development program तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि हम अपने EDP training को कैसे complete करेंगे दोस्तों EDP training को आप दो तरीके से कर सकते हैं एक होता है application के माध्यम से, एक होता है आप website के माध्यम से कर सकते हैं तो अभी हम आपको EDP training को application के माध्यम से करना बताएंगे क्योंकि दोस्तों यह बहुत ही easy होता है और अगर आप website पे जाएंगे तो कभी-कभी site down चलती है या कुछ और problem आता है तो उस जगे में आपको बहुत ज्यादा समस्या होती है तो अभी हम आपको application के माध्यम से बताने वाले हैं दोस्तों EDP training को complete करने के लिए सबसे पहले आपको play store को open करना है यहाँ पर search bar में आपको type करना है उद्यमी उद्यमी लिखकर आपको इसको search कर देना है दोस्तों application को जैसे आप open करेंगे तो आपके सामने इस पकार से page open हो जाता है तो दोस्तों यहाँ इस page पर आने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पहले वाले option को ही select करना है आपको यहाँ पर देख लिजिए जो BMEGP loan beneficiaries के लिए बना हुआ है तो beneficiary जोस्तों अगर हम अपने loan को apply करते हैं तो हम ही को beneficiary बोलते हैं तो यहाँ इस arrow के उपर click करके आपको आगे बनना है तो आगे बनने के बाद दोस्तों आपके सामने तीन प्रकार से option पूछेगा तो यहाँ पर मैंने free वाले को ही select किया था तो यहाँ इसके उपर आपको click कर देना है दोस्तों आगे बढ़ने के बाद आपको अपने language को select कर लेना है जो भी जिस भी language में आप अपने DP training को complete करना चाहते हैं उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख लिजे आपको अपने mobile number को fill कर देना है दोस्तों यहाँ पर जैसी आप mobile number को fill करेंगे तो यहाँ पर देख लिजे आपका जो state code है यहाँ पर state code के साथ में कुछ numbers और extra link कर आपके सामने चले आएंगे और यहाँ नीचे में दोस्तों आपको आपका नाम यहाँ पर show हो जाएगा इस प्रकार से तो नाम show हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे जो है आपको OTP को fill करने का option मिल जाएगा तो simply आपका जो भी registered mobile number है आपके bank में तो यहाँ पर उसी नंबर को आपको fill करना है उसके बाद उसी नंबर पर आपका OTP जाएगा तो यहाँ पर आप उसको fill करने के बाद दोस्तों जैसे आप आगे बढ़ेंगे तो आपके सामने आपका application open हो जाएगा application open हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख लिए सबसे पहले अगर आप किसी और language में अपनी EDP training को complete करना चाहते हैं तो आपको simply यहाँ उपर देख लिजी एक language का option मिलेगा तो simply आपको इसके उपर क्लिक कर देना है इसके उपर जैसे दोस्तों आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कई language में इस EDP training को आप complete कर सकते हैं तो अभी मैं फिलहाल आपको Hindi में बताने वाला हूँ तो simply आपको Hindi वाले language को select करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ से continue के उपर क्लिक कर देना है दोस्तों वीडियो में एक-एक चीज आपको मैं बारीके से बताने वाला हूँ तो इसलिए please वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को subscribe कर दीजे दोस्तों इस वीडियो में आपको EDP training से related सारी चीज़े हैं हैं आपको बताने वाला हूँ जो भी काम करना है आपको यहाँ पर करना है EDP प्रसिस छड़ सुरू करने की ऊपर, तो सिम्पली आपको कुछ नहीं करना है इसकी ऊपर एक बार क्लिक कर देना है, कि आपको एक दिन में मात्र एक ही मोडियूल को complete करना है ऐसा नहीं कि अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं दो-दो मोडियूल को complete करना है तो दोस्तों मैं माल लेता हूं कि अगर बाइचांस आपने सारे वीडियूज को देख भी लेते हैं दो मोडियूल के तो आप इसमें exam नह सकता है यहां पर 11 modules आपको मिलने वाले हैं तो जिस भी module को आपको complete करना है उसके उपर आपको यहां पर प्रारम के उपर आपको क्लिक कर देना है तो इसको open करने के बाद दोस्तों आप दो टाइप से अपने ADP training को complete कर पाएंगे एक तो है दोस्तों वीडियो के मादन से दूसरा है PDF के मादन से दूस्तों यहां जैसे हम पहले वाले PDF के उपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहां screenshot सारे दिख जाएंगे तो अगर आपको किसी भी चीज में पूछ भी डाउट होता है तो आप यहां से इसको देख सकते हैं और उसके बाद दोस्तों अगर इसको आपको complete करना है तो आपको simply सबसे पहले मैं recommend करूंगा आप वीडियो से के ऊपर ही इसको आपको complete करना है तो वो 95% कहां से आपको देखने को मिलेगा दोस्तों चाहे तो आप तीन वीडियो को देख सकते हैं चाहे तो आप एक ही वीडियो को repeat कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आपको 95% के ऊपर ही इसको complete करना है तो यहां पर जैसे आप वीडियो को के उपर complete करके आप अपनी EDP training को आगे बढ़ा सकते हैं 96% तक अगर आप complete कर देते हैं तो आपका examination का जो farm है वो आसानी से open हो जाता है आप exam देकर इस module को clear कर सकते हैं और दूसरे module में जा सकते हैं तो इतना करने के बाद दोस्तों आपको यहां से bike हो जाना है और जितने भी वीडियोज हैं दोस्तों उसको आपको बारी-बारी से देख लेना है दोस्तों यह module 3-4 घंटे के बीच में maximum रहता है और उसके बाद कभी-कभी तो 2-3 घंटे का भी रहता है तो इ यहां आप साइड में भी देख सकते हैं हो सकता हैं यहां पर भी आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा तो आप इस वीडियो को देखकर अपने EDP Training Certificate को डाउनलोड कर सकते हैं आप दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आयोगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंग जय भारत